धन बौद्ध का ये घर है और हम इस चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं। ये नहीं कि बहुत अच्छा बंगला बना हुआ है या है, ये गरीब परिवार से हैं, एक मजदूर परिवार से हैं, खेती गृहस्थी करने वाले हैं और इसी परिवार में अपनी प्रतिभा को दिखाया जयवर्धन ने और उनके बगल में उनके पिताजी हैं जो राम जियावन बौद्ध हैं। ये सब तथागत बुद्ध और बाबा साहब के विचारों पर चलने वाले हैं। अंधविश्वास पाखंडवाद से दूर रह करके ये इनका है फैमिली, ये सब घर है आप दिखा रहे हैं। और कुछ यहाँ पर देखिए एक इनका पोता है या न, नतनी है।
नथनी है। जय भीम करो जय भीम करो जय भीम करो जय भीम करो जय भीम करो।
देखिए देखिए जय भीम बोल रही हैं। और यहाँ पर हम जयवर्धन बौद्ध के पिताजी, इनका नाम है रामजियावन बौद्ध, ग्राम बघाड़ी, विकासखंड बनकटी, जनपद बस्ती में इस समय हैं। और यहाँ पर हम आए थे इनके पुत्र को अभी जनवरी, इसी जनवरी 2022 में शिक्षा रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया। 2022 शिक्षा रत्न सम्मान जनवरी 2022 में सम्मानित किया गया। P A A I Prithvi Abhiyojan association of India Delhi द्वारा दिया गया है। आज हम उनके पिताजी से जानकारी लेना चाहते हैं कि ये बहुत ही गर्व की बात है कि आपके पुत्र ने इस तरह का सम्मान पाए हैं, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं? आपके ही देन है कि जो शिक्षा में आगे बढ़ते गए, आपका सहयोग मिला तभी।
हाँ साहब,
सबसे पहले आपका आवाज़ इंडिया टीवी में स्वागत है।
हम आप सभी लोगों का नम वंदन अभिनंदन करते हैं। जय भीम, नमो बुद्धाय। साथियों, आज आप हमारे घर आए, ये जो कार्यक्रम के दौरान यहाँ उपस्थित हुए, ये जो हमारे छोटे बच्चे हैं और ठीक ठाक से पढ़ाई कर रहे थे। पढ़ाई के दौरान जो भी कार्यक्रम हुआ, इन लोगों को जो प्रेरणा मिला, हमारे बच्चे परसा बुद्ध विहार से जो रत्नार उपासक जी थे, बाद में इंद्रवंश जी हुए, उनके शिक्षा लिए, क्योंकि वो ग्राम सेवक थे तो ये हमारा लड़का था, उनके करीब रहता था। तो कहे कि आप भी एग्रीकल्चर पढ़ लो, तो हमारे दो बच्चे एग्रीकल्चर कर रहे हैं और एम एस सी कर रहे हैं इस समय। ये कानपुर से हैं और लड़की हमारी देवरिया से है। तो सारे बच्चे अपने अपने हिसाब से पढ़ रहे थे। उसी पढ़ाई के दौरान हम ये लड़का हमारा प्रवज्जा और विपश्यना भी किया, तो चित्त एकाग्र हुआ और सोचने की क्षमता बढ़ी और बढ़ते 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 ये कहा कि हम वैज्ञानिक होंगे। तो छोटे छोटे उपकरणों को बनाए, आगे चल कर के धीरे धीरे और लोगों का सहयोग हुआ, हाँ चलो ये ठीक है, चलो ठीक है। तो आगे चलता गए और आगे नल बनाए, जो भी पार्ट बनाए, मशीन बनाए, फिर साइकिल बना के लाए, ब्लॉक में दिखाए, ब्लॉक के कर्मचारी, अधिकारी, बीडीओ सभी लोगों ने देखा। तो हम लोग सोचे चलो ठीक है, काम करते रहेंगे तो हो गया। बाद में ये गन्ना रिसर्च सेंटर कानपुर में भी रहे। तो आज का जो ये जो पेपर लिखते हैं, ये रात को बहुत ज़्यादा जागेगा, ये रात को जागते जागते फिर सो जाएगा, नौ बजेगा, आठ बजेगा, सोते रहेंगे, लेकिन रात में ज़्यादा जागते हैं। चलो भाई रिसर्च करते हैं तो ठीक है। पैसे की कमी नहीं आई, चाहे हमारी औरत नहीं सफाई कर्मी थी और इस बीच में नहीं है, लेकिन हम लोगों ने सोचा कि बच्चों को पढ़ाई लिखाई का ध्यान दिया जाए। हमारे सारे बच्चे ग्रेजुएट हो गए, हम नहीं ग्रेजुएट हुए थे, लेकिन बच्चे पढ़े लिखे ठीक से रहे। धार्मिक परंपरा के अनुसार हम लोग बाबा साहब को मानते हैं। अंधविश्वास में कोई अंधविश्वास और पाखंड से हम लोग दूर रहते हैं। वैज्ञानिक सोच था और हम लोग, मैं खुद डॉक्टर अंबेडकर समाज सुधार समिति से जुड़ा, फिर परसा बुद्ध विहार से जुड़ा हूँ। तो इस तरह से सामाजिक काम करते रहे। समाज में जो भी जाई जैसी सोच थी कि हमारे लोग कुछ करके दिखाना है। तो इसी कड़ी में हमारे एक लड़का बीटेक इंजीनियर है, एक हमारी लड़की वो टीचर हैं, और सभी लोग कुशल से ठीक ठाक से और सही ढंग से घर का मार्गदर्शन सामाजिक स्तर पर ठीक ठाक से चल रहे हैं। और इसी कड़ी में जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, हम उन सभी लोगों को पढ़ने में जो भी खर्च आएगा हम लोग सहयोग करते हैं। बीच बीच में हमारे परसा बुद्ध विहार से जो ए डी ओ साहब थे, मामा हमारे इंद्रवंश जी, उन्हीं के परिवार के लोगों ने जब हमारे घर में कोई आर्थिक स्रोत नहीं था तो उन लोगों का योगदान रहता था। तो इस तरह से हम लोग बच्चे पढ़े और पढ़ने के बाद ये बहुत योगदान उन लोगों का भी है कि हमारे मामा मामी जो थे ज्ञानेंद्र हैं, तो ऐसे सभी लोगों का योगदान है परिवार के ऊपर कि पढ़ाई लिखाई में कहीं पैसे की कमी नहीं आई।
देखिए, इन्होंने जैसे बाबा साहब ने ठान लिया था कि मुझे कुछ करके दिखाना है और करके दिखाए, भारतीय संविधान तक लिखे और भी तमाम उनके सामने चुनौती आई, संघर्ष करते गए, समाज को जगाने का भी काम किए। तो बाबा साहब ने कहा था, शिक्षा वह शेरनी की दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। उसी तरह इनके पुत्र के अंदर वो प्रतिभा आई और वो भी काम करके आगे नाम कर रहे हैं, अपने बाप का भी, भाई का भी और भी परिवार के नाम आगे रोशन हो रहा। और सबसे खुशी की बात है कि इस गांव का नाम रोशन होगा और ज़िले का नाम रोशन होगा, ज़िले के साथ साथ प्रदेश का नाम रोशन होगा। अगर विदेश में जाएंगे तो भारत का भी नाम रोशन होगा। चलिए अच्छा, आप हमारे चैनल पर आए, इसके लिए बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक साहब, हम आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं।